हेलो दोस्तों हमारे चैनल में आपका स्वागत है दोस्तों आजम बात करेंगे दिल्ली फाजिल का इंटरसिटी एक्सप्रेस ट्रेन की जानकारी के बारे में दोस्तो इस ट्रेन का नंबर है 14507 दोस्तो ये ट्रेन जो है डिली चलती है दिली जंक्षन और फाजिल का जंक्षन के बीच में ये ट्रेन जो है 522 किलोमेटर का डिस्टैंज 10 गंटे 40 मिनट में पूरा कर लेती है इस ट्रेन की एवरे स्पीड जभा 49 किलोमेटर पार आवर और दोस्तो इस ट्रेन के तकरीबन 26 टोप है दोस्तो बात करें इस ट्रेन के कोच की तो इस ट्रेन में आपको लेच्पी Audience Kे कोच मिल जाते हैं इस ट्रेन में आपको A.C. Chairman का और Journal के कोच मिल जाते हैं और दोस्ते इस ट्रेन में आपको on board catering और e catering की सुविधा आपको इस ट्रेन में मिल जाती है और दोस्तो बात करें इस ट्रेन के लोकोमोटिव की तो ये ट्रेन जो है दिली जंक्षन से फाजिल का जंक्षन तक WDP 3A डीजल लोकोमोटिव से चलती है आगे हम बात करेंगे इस ट्रेन की टाइमिंग के बारे में दोस्तो ये ट्रेन जो है पुरानी दिली जंक्षन से डेली दोपैर को एक बच के पांच मिनट पे रवाना होती है फाजिल का जंक्षन के लिए उसके बाद दोस्ते सब्जी मंडी पहुंचती है दोपार को एक बच के 18 मिनट पे और एक बच के 20 मिनट पे वहां से रवाना हो जाती है यहां पर ट्रेन दो मिनट रुकती है उसके बाद दोस्ते नरेला पहुंचती है दोपैर को एक बच के चालिस मिनट पे और एक बच के बियालिस मिनट पे वहां से रवाना हो जाती है यहाँ परे ट्रेन दो मिनट रुकती है उसके बाद दोस्ते सोनी पजंगसन पे पहुंचते है दोपैर को एक बच के 55 मिनट पे और एक बच के 57 मिनट पे वहां से रवाना हो जाते है यहां परे ट्रेन दो मिनट रुकती है उसके बाद दोस्ते गन्नोर पहुंचते हैं दोपायर को दोबच के 10 मिनट पे और दोबच के 12 मिनट पे वहां से रवाना हो जाते हैं या परे ट्रेन 2 मिनट रुकती है उसके बाद दोस्ते समाल का पहुंचते है दोपार को दोबच के 24 मिनट पे और दोबच के 26 मिनट पे वहां से रवाना हो जाते है यहां परे ट्रेन दो मिनट रुकती है ते दोपेर को तीन बच के नो मिनट पे और तीन बच के ग्यारा मिनट पे वहां से रवाना हो जाती है यहां परे ट्रेन दो मिनट रुखती है उसके बाद दोस्ते त्रावडी पहुंचती है दोपैर को तीन बच के 21 मिनट पे और तीन बच के 23 मिनट पे वहां से रवाना हो जाती है यहां पर ट्रेन दो मिनट रुकती है उसके बाद दोस्ते कुरुक छेतर जंक्शन पे पहुंचती है दोपैर को तीन बच के 49 मिनट पे और 3 बच के 41 मिनट पे वहां से रवाना हो जाती है यहां परे ट्रेन 2 मिनट रुकती है उसके बाद दोस्ते अंबाला केर जंक्षन पे पहुंचती है शाम को 5 बच के 15 मिनट पे और 5 बच के 25 मिनट पे वहां से रवाना हो जाती है यहां परे ट्रेन 10 मिनट रुकती है उसके बाद दोस्ते अंबाला सिटी पहुंचती है शाम को पांच बच के 36 मिनट पे और पांच बच के 38 मिनट पे वहां से रवाना हो जाते है यहां परे ट्रेन दो मिनट रुकती है उसके बाद दोस्ते राजपूरा जंगसन पे पहुंचती है शाम को पांच बच के 53 मिनट और पांच बच के पच्पन मिनट पे वहां से रवाना हो जाती है यहां परे ट्रेन दो मिनट रुकती है उसके बाद दोस्ते पटेयाला पहुंचती है शाम को छे बच के उननीश मिनट पे और 6 बच के 21 मिनट पे वहां से रवाना हो जाते है यहापरे ट्रेन 2 मिनट रुकती है उसके बाद दोस्ते नाबा स्टेशन पे पहुंचती है शाम को 6 बच के 43 मिनट पे और 6 बच के 45 मिनट पे वहां से रवाना हो जाते है यहापरे ट्रेन 2 मिनट रुकती है उसके बाद दोस्ते दूरी जंगसन पे पहुंचती है शाम को 7 बच के 15 मिनट पे और 7 बच के 17 मिनट पे वहां से रवाना हो जाती है यहापरे ट्रेन 2 मिनट रुकती है उसके बाद दोस्ते बरनाला पहुंचती है शाम को साथ बच के 38 मिनट पे और साथ बच के 49 मिनट पे वहाँ से रवाना हो जाती है यहाँ पर ट्रेन एक मिनट रुकती है इसके बाद दोस्ते तापपटेसन पर पहुँंच थे श्याम को साध बज़ के चोवान मिनट पर और alla हो जात यहांपर एटरैन 2 मिनट रूकती है उसके बाद दोस्ते रामपूरा पुल पहुंचती है रात को आठ बच के आठ मिनट पे और आठ बच के दस मिनट पे वहां से रवाना हो जाते है यहाँ पर ट्रेन दो मिनट रुखती है उसके बाद दोस्ते बठिंडा जंगसन पे पहुंचती है रात को नोवजे और नोवच के बीस मिनट पे वहां से रवाना हो जाती है यहां पर ट्रेन बीस मिनट रुखती है उसके बाद दोस्ते गौनियाना भाई जगता पहुंच ते रात को नो बच के 32 मिनट पे और नो बच के 34 मिनट पे वहां से रवाना हो जाते है यहां परे ट्रेन दो मिनट रुकती है उसके बाद दोस्ते गंसर जट्व पहुंच ते रात को नो बच के 47 मिनट पे और नो बच के 59 मिनट पे वहां से रवाना हो जाती है यहां परे ट्रेन दो मिनट रुकती है उसके बाद दोस्ते कोट कपूरा जंक्शन पे पहुंचती है रात को 10 बच के 7 मिनट पे और 10 बच के 10 मिनट पे वहां से रवाना हो जाती है यहां परे ट्रेन 3 मिनट रुकती है उसके बाद द दोस्ते बाद दोस्ते अपने आफर श्टेसन पे पहुंचती है रात को 11 बच के 45 मिनट पे और अपनी 522 किलोमेटर की यात्रा जोएस माप्त कर लेती है